नमस्कार दोस्तों, the u2 blog में आप सबों का स्वागत है। आज मैं आप सबों को एक मोटिवेशनल कहानी सुनाने वाला हूं कि एक गुरुजी अपने शिष्य के साथ जंगल से होते हुए अपने गांव जा रहे थे। जाते जाते काफ़ी शाम हो गई, सूर्य भी डूब गया और घर जाते काफ़ी रात हो जाएगी। इसलिए शिष्य ने कहा कि गुरुजी, घर यहाँ से काफ़ी दूर है, काफ़ी रात हो जाएगी, क्यों ना एक रात के लिए आसपास के किसी गांव में रुका जाए। गुरुजी ने शिष्य की बात सुनकर हाँ भर दी। अब गुरुजी और शिष्य दोनों मिलकर आसपास के गांव में पहुँचे तो वहाँ पर एक झोपड़ा दिखाई दिया। तो शिष्य ने जाकर उस झोपड़े को खटखटाया तो वहाँ से एक गरीब इंसान निकला। उस गरीब इंसान से गुरुजी ने कहा कि हम लोग अपने गांव जा रहे थे, गांव यहाँ से काफ़ी दूर है, जाने में काफ़ी रात हो जाएगी, इसलिए हम लोग चाहते हैं कि एक रात आपके घर में रुके। उस गरीब आदमी ने गुरु की बात सुनकर एक रात रुकने के लिए अपने घर में शरण दे दिया। गुरुजी ने उस गरीब आदमी से पूछा कि भाई साहब, आपका काम धंधा क्या है? उस गरीब आदमी ने बताया कि मेरे पास एक भैंस है, उसी भैंस का दूध बेचकर हम अपने पूरे परिवार का भरण पोषण करते हैं और ज़मीन भी ढेर है लेकिन बंजर है, उसमें खेती नहीं होती। गांव वाले कहते हैं कि उसमें खेती करना बेवकूफ़ी है। बात करते करते काफ़ी रात हो गई, सभी लोग सो गए। आधी रात को गुरुजी ने अपने शिष्य को उठाया और उस गरीब इंसान का भैंस को लेकर वहां से चल दिए। शिष्य ने आधी रास्ते में कहा कि गुरुजी, आपने बहुत गलत किया कि उस गरीब इंसान का आजीविका जिससे चलती थी उसको आपने क्यों ले लिया। उस गुरुजी ने इसकी बात को सुनकर बस मुस्कुरा दिए। अब दस साल बीत चुके हैं। दस साल बीतने के बाद वो शिष्य एक विद्वान बन चुका है।
उसको ख्याल आया कि आज से दस साल पहले हमारे गुरुजी ने उस गरीब इंसान को भैंस को आधी रात को लेकर निकला। आइए चलकर देखते हैं कि उनका हालात अभी कैसे हैं। जब शिष्य वहां जाकर देखा तो जिस जगह पर झोपड़ा था अब आलीशान महल बन चुका है और जो बंजर जमीन थी उस जमीन पर फल फ्रूट के बागान बन चुके हैं। तो वहां पर एक आदमी को आते हुए देखा तो कोई और आदमी नहीं बल्कि वही गरीब आदमी था। तो उस शिष्य ने उसे पहचान लिया। जब शिष्य ने जाके पूरी दास्ता बताया तो उस गरीब इंसान ने भी इस शिष्य को पहचान लिया। उस गरीब इंसान ने शिष्य से कहा कि आप लोग आधी रात को यहाँ से चल गए और उसी दिन मेरा भैंस भी वहाँ से चला गया। उसके बाद से मेरे पास आजीविका चलाने के लिए, घर का भरण पोषण करने के लिए मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं रहा, कोई विकल्प न रहा। तो जो बंजर जमीन थी उस बंजर जमीन पर हम जी तोड़ मेहनत किए, रात दिन मेहनत किए और ढेर पैसा कमाए। इतना पैसा कमाए, इतना पैसा कमाए कि आज गांव का सबसे अमीर आदमी मैं ही हूँ और इस घर में सबसे आलीशान बंगला मेरा ही है। इसकी बात को सुनकर शिष्य की आंखों में आंसू आ गए। दोस्तों, इस कहानी को सुनकर आपको क्या सीख मिला कि इंसान के पास किसी भी चीज़ की कोई अभाव नहीं है, कोई कमी नहीं है। हमें अपने आप में देखना है कि हमें कोई ऐसा चीज़ जो हमें आगे बढ़ने से रोक तो नहीं रहा है। अगर जो भी चीज़ें हमें आगे बढ़ने से रोकता है उन चीज़ों को हमें दरकिनार कर देना है और उससे मुंह मोड़ के मुझे आगे निकल जाना है, तो एक दिन हम आप सब कामयाब हो जाएंगे। यही इस कहानी से सीख मिलता है। दोस्तों, अगर ये कहानी आप सबों को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपनी प्यारी प्यारी राय विचार हमारे साथ साझा करें और दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बने रहे the u2 blog के साथ। धन्यवाद।